नमस्ते दोस्तों, आज हम आपको chia seeds के फायदों के बारे में बताएंगे। इसमें स्वास्थ्य के लिए कई गुण होते हैं, तो चलिए जानते हैं कि chia seeds के क्या-क्या फायदे हैं। chia seeds में fibre, protein, omega three fatty acids और अन्य पोषक तत्व पाए जाते हैं। ये सभी पोषक तत्व हमारे शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। chia seeds में फाइबर की अच्छी मात्रा होती है, जो हमें भूख को कम करने में मदद करती है। इसके अलावा इसमें प्रोटीन भी होता है, जो हमें वजन कम करने में मदद कर सकता है। chia seeds में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स होते हैं, जो हमारे हार्ट हेल्थ के लिए बहुत लाभकारी होते हैं। इन फैटी एसिड्स की अच्छी मात्रा लेने से हमारे हार्ट का कार्य सही तरीके से होता है और हार्ट समस्याओं का खतरा कम हो जाता है। chia seeds में कार्बोहाइड्रेट की कम मात्रा होती है और इसमें अच्छी मात्रा में फाइबर और प्रोटीन होता है, जिससे ब्लड शुगर के स्तर को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। chia seeds में कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स की अच्छी मात्रा होती है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। इन खनिजों और विटामिनों की कमी की वजह से हमारे शरीर में कई समस्याएं हो सकती हैं, जो chia seeds का सेवन करके दूर की जा सकती हैं। इसके अलावा chia seeds का सेवन कई अन्य स्वास्थ्य संबंधी समस्याओं में भी मददगार हो सकता है, जैसे कि हड्डियों की कमजोरी, ब्रेन हेल्थ और स्किन की देखभाल। chia seeds को सेवन करने के कई तरीके होते हैं, जो न केवल स्वास्थ्य के लिए फायदेमंद होते हैं, बल्कि ये स्वादिष्ट भी होते हैं। chia seeds को पानी में भिगोकर खाने से उसके फाइबर की मात्रा बढ़ जाती है। आप इसे दिन में कुछ घंटे तक पानी में भिगोकर फिर उस पानी को chia seeds के साथ पी सकते हैं। इसके अलावा आप chia seeds को सीधे खा सकते हैं या फिर अन्य फलों और ड्राई फ्रूट्स के साथ मिला सकते हैं। इसे आप योगर्ट, स्मूदी और जूस के साथ भी ले सकते हैं। chia seeds को रात भर के लिए पानी में भिगोकर रखने से यह आसानी से पचने लगता है और इसके गुण बढ़ जाते हैं। यदि आप chia seeds का सेवन करना शुरू करते हैं तो ध्यान दें कि आप उसकी मात्रा को धीरे-धीरे बढ़ाते हैं ताकि आपका शरीर उसे सही तरीके से स्वीकार कर सके। भीगे chia seeds को आमतौर पर एक दिन में एक दो टेबलस्पून तक सेवन किया जा सकता है। ध्यान दें कि आप chia seeds का सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करें, विशेषकर यदि आपको किसी खास स्वास्थ्य समस्या का सामना करना पड़ रहा हो। तो दोस्तों, chia seeds के फायदों के बारे में जानकारी लेकर आपको कैसा लगा? कृपया हमें अपनी राय और अनुभव कमेंट्स में बताएं। धन्यवाद।